हेलो दोस्तों, हमारे चैनल Vs Online Tips में आप सभी लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। railway की ओर से railway एनटीपीसी 10+2 के लिए यहाँ पर जो नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। सो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आप बारहवीं पास हैं तो Rrb NTPC का ऑनलाइन फॉर्म कैसे भरेंगे, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगी, कितना फीस लगेगा, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बताया जाएगा। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें। इसके साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब करके नहीं रखा है तो ऐसी ही और नोटिफिकेशन पाने के लिए आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों आप यहाँ पर नोटिफिकेशन देख सकते हैं, आरआरबी की ओर से अंडर ग्रेजुएट यानी टेन प्लस टू के लिए एनटीपीसी का यहाँ पर पोस्ट जारी कर दिया गया है। दोस्तों आप यहाँ पर नोटिफिकेशन में देखेंगे तो आपका ऑनलाइन फॉर्म है इक्कीस नौ दो हज़ार चौबीस यानी इक्कीस सितंबर से ऑनलाइन यहाँ पर स्टार्ट हो गया है। इसमें आप जो है बीस अक्टूबर तक ऑनलाइन फॉर्म भर पाएंगे। दोस्तों फॉर्म भरने के बाद अगर आप पेमेंट नहीं कर पाते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं पेमेंट करने का लास्ट डेट इक्कीस अक्टूबर से बाईस अक्टूबर रखा गया है। आप बाईस अक्टूबर तक पेमेंट कर सकते हैं। दोस्तों अब यहाँ पर पोस्ट की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं क्लर्क के यहाँ पर पोस्ट आए हुए हैं। तो अलग अलग लेवल के यहाँ पर क्लर्क का यहाँ पर पोस्ट आया हुआ है। टोटल यहाँ पर पोस्ट की बात करें तो देख सकते हैं तीन हज़ार चार सौ पैंतालीस पोस्ट के लिए यहाँ पर नोटिफिकेशन जारी किया गया है। दोस्तों फॉर्म भरते समय कितना फीस लगेगा उसके बारे में यहाँ पर देख सकते हैं, फीस का स्ट्रक्चर बताया गया है। तो अगर आप जो है ओबीसी या जनरल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उस कंडीशन में आपको यहाँ पर जो है पाँच सौ रुपये का फीस लगेगा। जब आप एग्जाम देंगे तो आपका चार सौ रुपये है आपको वापस कर दिया जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर बात करें एस सी, एस टी, साथ ही फीमेल कैंडिडेट, पीडब्ल्यूडी, ट्रांसजेंडर, साथ ही एक्स सर्विसमैन, इन सभी कैटेगरी वाले कैंडिडेट को दो सौ पचास रुपये के यहाँ पर पेमेंट लगने वाला है। दोस्तों जब आप स्टेज वन यानी सीबीटी का एग्जाम देंगे तो आपको दो सौ पचास रुपये आपके बैंक पर रिफंड कर दिया जाएगा। इस प्रकार से यहाँ पर आप फीस का स्ट्रक्चर देख सकते हैं। अब चलिए दोस्तों जान लेते हैं कि हमें ऑनलाइन फॉर्म अपने मोबाइल पर कैसे भरना है। ऑनलाइन फॉर्म सबमिट करने के लिए सबसे पहले आप अपने मोबाइल के ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए। सर्च बार पर आना है और यहाँ पर आपको आरआरबी अप्लाई ऑनलाइन लिख के सर्च करना होगा। अब यहाँ पर देखेंगे तो आरआरबी की ऑफिशियल साइट यहाँ पर दिख जाएगी। R R B apply dot G O V dot in लिखा हुआ आ जाएगा। आपको इस जो है लिंक पर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से आरआरबी में ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करने का पेज है आ जाएगा। अब फॉर्म अप्लाई करने के लिए यहाँ पर देखेंगे तो अप्लाई यहाँ पर लिखा हुआ आता है, यहाँ पर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे फ्रेंड्स आप यहाँ पर क्लिक करेंगे हमारे सामने यहाँ पर देख सकते हैं दो ऑप्शंस आ गया है। दोस्तों आप नए कैंडिडेट हैं, अभी तक आपने जो आरआरबी में कोई भी फॉर्म नहीं भरा है तो सबसे पहले आपको क्रिएट एन अकाउंट लिखा हुआ आता है, यहाँ पर आप क्लिक कर दीजिए। इसके बाद इस प्रकार से नोटिफिकेशन आ जाएगा, आपको ओके के बटन पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर अकाउंट जो है क्रिएट करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर देखेंगे तो जो है कंट्री का यहाँ पर नाम मांगा जाता है। तो आप जिस कंट्री से बिलोंग करते हैं, अगर आप इंडिया से होंगे तो यहाँ पर आपको इंडिया सेलेक्ट कर लेना होगा। दोस्तों अब यहाँ पर आपको अपना पूरा पर्सनल इन्फॉर्मेशन में अपना पूरा यहाँ पर नाम लिखना होगा। सबसे पहले जो भी यहाँ पर नाम दे रहे हैं टेंथ के सर्टिफिकेट के अनुसार यहाँ पर आपको अपना पूरा डिटेल है उसे फिल करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले आप अपना पूरा नाम लिख दीजिए। उसके बाद रीटाइप फुल नेम लिखा हुआ आता है तो आप यहाँ पर नाम अपना दोबारा यहाँ पर एंटर कर दीजिए।
जो भी आप स्पेलिंग डालेंगे यहाँ पर देख सकते हैं टेंथ के मार्कशीट के ही अकॉर्डिंग डालना है, इसमें कोई भी आपको मिस्टेक नहीं करना होगा। इसके बाद दोस्तों नीचे पूछा जा रहा है कि क्या आपने कभी नाम चेंज किया होगा, तो अगर आपने नाम चेंज किया है तो यस पर क्लिक करेंगे, नहीं किया है तो यहाँ पर आपको नो पर क्लिक करना होगा। अब नीचे आपसे डेट ऑफ बर्थ मांगा जाता है, इस कैलेंडर पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे हमारे सामने इस प्रकार से कैलेंडर ओपन हो जाएगा। अब इस कैलेंडर से सबसे पहले आप अपने डेट ऑफ बर्थ की ईयर को सिलेक्ट कर लीजिए, मंथ को सिलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पर डे को सिलेक्ट कर लीजिए। इस प्रकार से आपका डेट ऑफ बर्थ है यहाँ पर फिल होके आ जाएगा। अब यहाँ पर दोबारा आपको डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर जो फिल करने के लिए कहा जाता है, यहाँ पर क्लिक करेंगे और आप अपने कीबोर्ड से यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ है उसे यहाँ पर फिल कर लीजिए। इसके बाद दोस्तों नीचे आपको जेंडर सेलेक्ट करने के लिए कहा जाता है, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो मेल फीमेल या ट्रांसजेंडर जो भी आपकी जेंडर होगी यहाँ से आपको अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद नीचे आपको दोबारा जेंडर सेलेक्ट कर लेना होगा। अब नीचे देखेंगे तो फादर्स नेम मांगा जा रहा है, तो यहाँ पर आप अपना फादर्स नेम लिख दीजिए। नीचे आपको अपने फादर्स नेम को दोबारा रीटाइप कर देना है। जो भी यहाँ पर नाम लिखेंगे टेंथ के सर्टिफिकेट में है उसी प्रकार से यहाँ पर आपको स्पेलिंग को रखना होगा। उसके बाद नीचे मदर्स नेम पूछा जा रहा है, तो यहाँ पर आप अपना मदर्स नेम डाल दीजिए और दोबारा रीटाइप पर यहाँ पर मदर्स नेम को दोबारा एंटर कर दीजिए। अब दोस्तों यहाँ पर आधार वेरिफिकेशन के लिए यहाँ पर आधार कार्ड का नंबर डालने के लिए कहा जाता है। तो अगर आप आधार कार्ड का नंबर डालना चाहते हैं तो यहाँ पर इस जो है बॉक्स पर आपको आधार कार्ड का नंबर डाल के वेरीफाई कर लेना होगा। अगर दोस्तों आपके पास आधार कार्ड नहीं है, अगर आप जो है अदर आईडी का यूज़ करना चाहते हैं तो देख सकते हैं I do not have Aadhaar card लिखा हुआ आता है, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं आधार कार्ड के बदले यहाँ पर जो है और डॉक्यूमेंट यहाँ पर जो है आप सबमिट कर सकते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं क्लिक करेंगे तो ड्राइविंग लाइसेंस, साथ ही voter ID, passport, PAN card, ये सारे जो है डिटेल आप यहाँ पर दे सकते हैं। दोस्तों जिस डॉक्यूमेंट को आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे उस डॉक्यूमेंट का नंबर यहाँ पर डालना है, कहाँ से इशू हुआ है उसका जो है आपको पूरा डिटेल डालना होगा, साथ ही कौन से जगह से इशू हुआ है, कौन से डेट पर हुआ है, आप यहाँ पर पूरा डिटेल दे सकते हैं। अगर दोस्तों आप आधार कार्ड देंगे तो ये सारे डिटेल डालने की आपको कोई भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अब यहाँ पर नीचे आएंगे तो आपसे ईमेल आईडी मांगा जाता है, तो यहाँ पर आप अपना ईमेल आईडी डाल दीजिए। नीचे देखेंगे तो जनरेट ईमेल ओटीपी लिखा हुआ आता है, यहाँ पर क्लिक कीजिए। इसके बाद आपने जो भी ईमेल आईडी डाला होगा उस पर एक मेल चला जाएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर एंटर कर देना है। ओटीपी एंटर कर लेने के बाद यहाँ पर देखेंगे तो नीचे मोबाइल नंबर मांगा जाता है, तो यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर एंटर कर दीजिए। नीचे देखेंगे तो जनरेट मोबाइल ओटीपी लिखा हुआ आता है, यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी आ जाएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर आपको डाल देना होगा। अब नीचे देखेंगे तो आपसे पासवर्ड बनाने के लिए कहा जाता है। अब पासवर्ड बनाने के यहाँ पर कुछ कंडीशन है। सबसे पहले जो भी आप जो है अल्फ़ाबेटिकली यूज़ कर रहे हैं उसमें जो है अपर केस लोअर केस दोनों का यूज़ करना है, साथ ही स्पेशल कैरेक्टर और नंबर मिला के आपको कुछ इस प्रकार से मिक्स पासवर्ड यहाँ पर बना लेना होगा। आपको जो भी सूटेबल लगे वैसे आपको यहाँ पर मिक्स पासवर्ड बना लेना है। पासवर्ड बना लेने के बाद दोबारा कंफर्म पासवर्ड पर उसी पासवर्ड को यहाँ पर दोबारा आपको एंटर कर देना होगा।
इसके बाद दोस्तों नीचे देखेंगे तो एक कैप्चा कोड है, इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स पर आपको फिल करना है। अब नीचे देखेंगे तो preview and create an account लिखा हुआ आता है, यहाँ पर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करेंगे इस प्रकार से देख सकते हैं आपके फॉर्म का प्रीव्यू है यहाँ पर आ जाएगा। जो भी आप डिटेल डाले हुए हैं यहाँ पर आपको सारा डिटेल अच्छे से चेक कर लेना होगा क्योंकि इसमें कोई गलती नहीं होनी चाहिए। इसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे तो देख सकते हैं I have जो है रीचेक लिखा हुआ आता है, इस बॉक्स पर आपको चेक मार्क करना होगा और क्रिएट एन अकाउंट लिखा हुआ आता है, यहाँ पर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं आपके यहाँ पर जो अकाउंट है बन गया है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको लॉगिन करने के लिए कहा जाता है। दोस्तों ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट होंगे जो पहले यहाँ पर आरआरबी पे रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं लेकिन अपना पासवर्ड भूल गए हैं। उस कंडीशन में नीचे देखेंगे तो फॉरगेट पासवर्ड लिखा हुआ आता है, यहाँ पर क्लिक करके आप अपना पासवर्ड को दोबारा प्राप्त कर सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर देखेंगे तो आपको लॉगिन करने के लिए सबसे पहले यहाँ पर आप अपना मोबाइल नंबर को एंटर कर दीजिए। इसके बाद जो भी आपने पासवर्ड बनाया होगा उस पासवर्ड को एंटर करेंगे। नीचे एक कैप्चा कोड है, इसको फिल करके आपको लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जैसे आप लॉगिन के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार से इंस्ट्रक्शन आ जाएंगे। इसके बाद आपको इस पेज में नीचे आना होगा और यहाँ पर जो है ऑनलाइन एप्लीकेशन लिखा हुआ आता है, यहाँ पर आप क्लिक कर दीजिए। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं किस पोस्ट पे आपको फॉर्म भरना होगा उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। तो यहाँ पर आप जो है 12th पास एनटीपीसी के लिए फॉर्म भरना चाहते हैं तो देख सकते हैं इस प्रकार से जो है नोटिफिकेशन का पूरा डिटेल है आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं ओपनिंग डेट, क्लोजिंग डेट यहाँ पर देख सकते हैं। इसके साथ ही आपको कौन से जोन पर अप्लाई करना है यहाँ पर क्लिक करके उस जोन पर अप्लाई कर सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो सभी यहाँ पर जो है रेलवे जोन का नाम आ जाएगा। आपको जिस जोन में अप्लाई करना होगा उस जोन को आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना होगा। इसके बाद इस बॉक्स पर आपको चेक मार्क करना होगा और नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर जो फॉर्म भरने के सारे स्टेप बताए गए हैं। सबसे पहले personal detail, other detail, education detail, photo और सिग्नेचर अपलोड करना है और लास्ट में पेमेंट करके आपको फॉर्म को फिल कर लेना होगा। इसके बाद नीचे आएंगे तो देख सकते हैं जो आपकी रजिस्ट्रेशन करते समय बेसिक डिटेल है ये सारे डिटेल यहाँ पर आ जाते हैं। अब जैसे ही आप इस पेज में नीचे आएंगे यहाँ पर देख सकते हैं मैरिटियल स्टेटस यानी वैवाहिक स्थिति पूछी जाती है। तो अगर आप जो है मैरिड होंगे तो मैरिड पर क्लिक करेंगे, अनमैरिड हैं तो यहाँ पर आपको अनमैरिड पर क्लिक करना होगा। नीचे आपसे रिलीजन यानी धर्म मांगा जाता है, हिंदू मुस्लिम सिख जो भी आपकी धर्म होगी यहाँ से आपको अपना धर्म सेलेक्ट कर देना होगा। नीचे देखेंगे तो मदर टंग यानी आपकी जो है मातृभाषा पूछी जाती है, तो आपकी जो भी मातृभाषा होगी हिंदी, इंग्लिश, बंगाली, उसको आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेना होगा। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो आपको यहाँ पर पहचान चिन्ह मांगा जाता है, तो आपके जो भी फेस पर कट का निशान या तिल होगा उसको आपको इस प्रकार से लिख देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको जो है सेकेंड पहचान चिन्ह भी लिख देना होगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो है कम्युनिटी यानी कैटेगरी के बारे में पूछा जाता है, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं unreserved, S C, S T, O B जो भी आपकी कैटेगरी होगी यहाँ से आपको अपना कैटेगरी सिलेक्ट कर लेना होगा।
जैसे दोस्तों आप यहाँ पर जो है अपना कैटेगरी सिलेक्ट करेंगे तो आपके कैटेगरी सर्टिफिकेट का पूरा डिटेल डालने का यहाँ पर ऑप्शन आ जाता है। दोस्तों अगर आप जो एससी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं तो यहाँ पर आपके अपने कैटेगरी सर्टिफिकेट के यहाँ पर सर्टिफिकेट नंबर कहाँ से इशू हुआ है, कौन से डेट पर इशू हुआ है, उसके बारे में यहाँ पर पूरा डिटेल आपको देना पड़ेगा। उसी प्रकार से दोस्तों अगर आप ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट हैं तो यहाँ पर आप ओबीसी सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से पूछा जाता है कि आप नॉन क्रीमी लेयर के अंतर्गत आते हैं या नहीं। अगर आप नॉन क्रीमी लेयर के अंतर्गत आते होंगे तो येस पर क्लिक करेंगे, नहीं आते हैं तो यहाँ पर आपको नो पर क्लिक करना होगा। अगर दोस्तों यहाँ पर आप येस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप अपने जो ओबीसी की सर्टिफिकेट यहाँ पर जो आपको पूरा डिटेल देना होगा। दोस्तों जो भी आपकी जो है ओबीसी की कास्ट सर्टिफिकेट बनेगी आपके सेंट्रल लेवल की बनेगी, आपको जो स्टेट लेवल की सर्टिफिकेट को यहाँ पर आपको नहीं देना है। जो भी आपकी जो डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर जाकर आप जो है सेंट्रल लेवल की जो है कास्ट सर्टिफिकेट बना लीजिए और उसी कास्ट सर्टिफिकेट को यहाँ पर आपको अपलोड करना होता है। अब आपके कास्ट सर्टिफिकेट में जो भी सर्टिफिकेट की नंबर होगी उसे यहाँ पर आपको डालना होगा। इसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो आपका सर्टिफिकेट किसके द्वारा जो है जारी किया गया है उसके बारे में यहाँ पर पूरा डिटेल दिया गया है। तो जो भी आपकी कास्ट सर्टिफिकेट में मेंशन होगा उसे आपको यहाँ उसको आपको इस लिस्ट से सिलेक्ट कर लेना होगा। जैसे सब डिविजनल ऑफिसर होगा तो यहाँ पर देख सकते हैं सब डिविजनल ऑफिसर लिखा हुआ आता है, यहाँ पर आप क्लिक कर दीजिए। इसके बाद दोस्तों आपके जो कास्ट सर्टिफिकेट है कौन से यहाँ पर जो है स्टेट से जो है इशू हुआ है उस स्टेट को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद कौन से डेट पर इशू हुआ है उस डेट को आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे तो यहाँ पर आपको अपना पूरा एड्रेस है उसे फिल करना पड़ेगा। सबसे पहले यहाँ पर आप अपना स्टेट सेलेक्ट कर लीजिए, डिस्ट्रिक्ट का नाम सेलेक्ट करना है। इसके बाद यहाँ पर आप अपना जो आसपास के गली मोहल्ले या जो भी आपके एरिया का नाम है उसको यहाँ पर आपको एड्रेस में फिल कर देना होगा। इसके बाद नीचे देखेंगे तो विलेज, टाउन या सिटी का नाम है उसे यहाँ पर आपको देना होगा। नीचे आपको पिन कोड डाल के यहाँ पर एंटर कर लेना है। इस प्रकार से आपका यहाँ पर प्रेजेंट एड्रेस है कंप्लीट हो जाता है। अगर दोस्तों आपका परमानेंट एड्रेस अलग है तो यहाँ पर आप अपना पूरा परमानेंट एड्रेस भी फिल कर सकते हैं। अगर आपका प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों सेम है तो इस बॉक्स पर आप चेक मार्क करेंगे, ऑटोमेटिक जो एड्रेस है फिल होके आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर दोस्तों नीचे देखेंगे तो सेव का बटन है, यहाँ पर क्लिक करेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे तो अगले स्टेप में एक्स सर्विसमैन का डिटेल मांगा जाता है। तो अगर आप एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट हैं उस कंडीशन में यस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो है एक्स सर्विसमैन का पूरा यहाँ पर डिटेल आपको फिल करना होगा। अगर आप एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट नहीं है तो सिंपली आपको यहाँ पर नो पर क्लिक करना है। अब दोस्तों अगर आप जो है P W B D candidate हैं तो यस पर क्लिक करेंगे और अपने जो है डिसेबिलिटी की पूरी डिटेल देंगे। अगर आप नहीं हैं तो सिंपली आपको यहाँ पर नो पर क्लिक करना है। दोस्तों अगर आपकी राइटिंग एबिलिटी अफेक्टेड है उस कंडीशन में आप यहाँ पर यस पर क्लिक कर सकते हैं, नहीं है तो यहाँ पर आपको नो पर क्लिक करना होगा। अगर दोस्तों आप गरीबी रेखा के अंतर्गत आते होंगे, आपके जो है गरीबी रेखा की सर्टिफिकेट बनी होगी, उस कंडीशन में आप यहाँ पर यस पर क्लिक करेंगे, अदरवाइज यहाँ पर आपको नो पर क्लिक करना होगा। अगर आप इंडियन railway के एम्प्लॉय होंगे तो यस पर क्लिक करेंगे, नहीं होंगे तो यहाँ पर आपको सिंपली नो पर क्लिक करना है। नीचे देखेंगे तो करंट एम्प्लॉयमेंट डिटेल मांगा जाता है, तो अभी आप जो है कौन से जॉब पर हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के जॉब पर हैं या स्टेट गवर्नमेंट के जॉब पर हैं या कहीं जो है जॉब पर नहीं है तो यहाँ पर आपको not applicable पर आपको क्लिक करना होगा।
अब दोस्तों नीचे देखेंगे तो यहाँ पर पूरा अकाउंट का डिटेल मांगा जाता है, यानी कि जो भी आप फीस पेड करेंगे तो जब भी आप एग्जाम देंगे तो आपके जो भी पैसे रिफंड होंगे इसी अकाउंट पर होने वाले हैं। तो यहाँ पर आप अपना खुद का अकाउंट जो है उसको देना पड़ेगा। जब आप कंप्यूटर शॉप पे जाएंगे फिर भी यहाँ पर आपको अपना खुद का अकाउंट देना है, क्योंकि दोस्तों उसी पर पैसे जो है रिफंड होने वाले हैं। अब यहाँ पर अकाउंट डिटेल डालने के लिए सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं नेम आप अकाउंट होल्डर लिखा हुआ आता है। तो जो भी आपके दोस्तों अकाउंट में जो आपका नाम है उस नाम को यहाँ पर आपको लिखना होगा। नीचे अकाउंट नंबर लिखा हुआ आता है तो आप अपना अकाउंट नंबर दे दीजिए। इसके बाद नीचे आप अपने अकाउंट नंबर को दोबारा यहाँ पर डाल के कंफर्म कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो आईएफएससी कोड मांगा जाता है। तो जो भी आपकी बैंक की आईएफएससी कोड होगी आपके जो है पासबुक पर होगा, उस आईएफएससी कोड को आप यहाँ पर डालेंगे। इसके बाद नीचे कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो बैंक का डिटेल है यहाँ पर पूरा ऑटोमेटिक फिल होके आ जाएगा। इसके बाद नीचे आएंगे और यहाँ पर जो है नेक्स्ट का बटन है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। अब दोस्तों थर्ड स्टेप में देखेंगे तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन का डिटेल है, इसे आपको फिल करना है। इसके बाद सबसे पहले नीचे आएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं मैट्रिकुलेशन का यहाँ पर आपको पूरा डिटेल है, यानी टेंथ का पूरा डिटेल है उसे देना पड़ेगा। सबसे पहले यहाँ पर जो स्टेट लिखा हुआ आता है तो आप कौन सी स्टेट से यहाँ जो है मैट्रिकुलेशन यानी टेंथ पास किए हुए हैं उस यहाँ पर जो है स्टेट को सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद कौन से डिस्ट्रिक्ट से आपने जो है टेंथ किया होगा उस डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो बोर्ड का नाम आ जाता है। आप कौन से बोर्ड से यहाँ पर टेंथ किए हुए हैं, छत्तीसगढ़ बोर्ड से किए हैं, सीबीएसई बोर्ड से किए हैं या किसी और बोर्ड से किए हुए हैं, तो इस प्रकार से आपको उस बोर्ड का नाम लिख देना होगा। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो कौन से डेट पर आपका जो रिजल्ट जारी हुआ था उस डेट को आप यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर टेंथ का रोल नंबर मांगा जाता है तो यहाँ पर टेंथ का रोल नंबर डाल दीजिए। अब यहाँ पर देखेंगे तो दोस्तों टेंथ के सर्टिफिकेट को अपलोड करने के लिए कहा जाता है, तो अपलोड डॉक्यूमेंट पर आपको क्लिक करना होगा और इस प्रकार से जो है ब्राउज करने का ऑप्शन आ जाता है। दोस्तों जो आप टेंथ की सर्टिफिकेट अपलोड करेंगे वह जो है पीडीएफ फॉर्मेट में होना चाहिए। साथ ही यहाँ पर साइज़ की बात करें तो उसकी जो साइज़ है पाँच सौ के बी से कम होनी चाहिए, तभी आपकी जो फाइल है यहाँ पर अपलोड हो पाएगी। सबसे पहले आप अपने जो टेंथ के सर्टिफिकेट को रिसाइज कर लीजिए, पाँच सौ के बीच से अंदर रखना है और पीडीएफ फॉर्मेट में उसको कन्वर्ट कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो ब्राउज का ऑप्शन है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद आप अपने मोबाइल के फाइल में जाकर आप जहाँ भी टेंथ का सर्टिफिकेट रखे हुए हैं उस टेंथ के सर्टिफिकेट को आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेना होगा। सिलेक्ट कर लेने के बाद दोस्तों यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर एड का बटन है, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं आपका क्वालिफिकेशन है यहाँ पर एड होके आ जाएगा। अब यहाँ पर नीचे आपको दोबारा क्वालिफिकेशन पर क्लिक करना होगा और यहाँ पर देख सकते हैं टेन प्लस टू यानी क्लास ट्वेल्थ का यहाँ पर डिटेल है उसको फिल करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे इस प्रकार से सिलेक्ट होके आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन लाइन लिखा हुआ आता है, यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ से दोबारा ट्वेल्थ आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आप कौन से स्टेट से ट्वेल्थ किए हुए हैं उस स्टेट को सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद कौन से डिस्ट्रिक्ट से आपने ट्वेल्थ किया होगा उस डिस्ट्रिक्ट को सिलेक्ट करेंगे। कौन से बोर्ड से आपने ट्वेल्थ किया होगा उस बोर्ड का नाम यहाँ पर आपको एंटर करना होगा। नीचे आप कौन से डेट पर आपका जो रिजल्ट जारी हुई है उस डेट को यहाँ पर मेंशन करेंगे। अब दोस्तों यहाँ पर पूछा जा रहा है कि क्या आपको हिंदी या इंग्लिश टाइपिंग आती है, तो अगर आपको हिंदी या इंग्लिश टाइपिंग आती होगी तो यस पर क्लिक करेंगे, नहीं आती होगी तो यहाँ पर आपको नो पर क्लिक करना होगा।
अब नीचे आपसे ट्वेल्थ का परसेंटेज मांगा जाता है, तो आपका ट्वेल्थ में कितना परसेंटेज बना हुआ है उस परसेंटेज को आप यहाँ पर लिखेंगे। इसके बाद नीचे देखेंगे तो एड का बटन है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे ही आप एड के बटन पर क्लिक करेंगे आपको देख सकते हैं क्वालिफिकेशन यहाँ पर एड हो जाता है। अगर आपने ग्रेजुएशन कर रखा होगा तो यहाँ पर क्लिक करके आपको जो है बैचलर डिग्री पर क्लिक करके आप अपना जो है ग्रेजुएशन यानी स्नातक का डिटेल भी डाल सकते हैं। इसके बाद दोस्तों नीचे आएंगे और यहाँ पर नेक्स्ट का बटन है, यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा। अब जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो अगला स्टेप देख सकते हैं, डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए कहा जाता है, यानी कि आप अपना फोटो और सिग्नेचर यहाँ पर आपको अपलोड करना पड़ेगा। अब फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने के लिए यहाँ पर देख सकते हैं फोटो के यहाँ पर कुछ सैंपल बताए गए हैं। जो इस प्रकार के फोटो हैं आपको यहाँ पर अपलोड नहीं करना है। आपको इस प्रकार से जो है जो राइट का निशान है तो इस प्रकार से आपको जो है साफ सुथरा फोटो अपलोड करना है। जो आपकी फोटोग्राफ्स होगी उसमें पीछे का बैकग्राउंड है वह जो वाइट होना चाहिए, तभी आपकी फोटो है अपलोड हो पाएगी। दोस्तों अब यहाँ पर फोटो की साइज़ की बात करें तो देख सकते हैं आपकी जो फोटो की साइज़ है मिनिमम तीस के बी से जो है अधिक होनी चाहिए और मैक्सिमम सत्तर के बी से जो है कम होनी चाहिए, तभी आपकी जो फोटो है अपलोड हो पाएगी। तो सबसे पहले आप अपने mobile se फ़ोटो जो है साइज़ रिड्यूसर पर जाकर अपना फ़ोटो और सिग्नेचर को रिसाइज कर लेंगे। दोस्तों यहाँ पर फोटो और सिग्नेचर अपलोड करते समय आपको जो है दिक्कत हो रही है, आपका फोटो और सिग्नेचर अपलोड नहीं हो रहा है, उस कंडीशन में आप हमें नीचे कमेंट करें। अगर दोस्तों आप अपना फोटो और जो सिग्नेचर रिसाइज कर लिए हैं तो इस प्रकार से ब्राउज के बटन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद चूज फाइल पर जाकर आपको अपना गैलरी से फोटो को सिलेक्ट कर लेना होगा और यहाँ पर देख सकते हैं राइट का निशान है, यहाँ पर क्लिक करके आप अपना फोटो को आसानी से यहाँ पर अपलोड कर सकते हैं। अगर दोस्तों फोटो में कोई एरर आता है तो इस प्रकार से वह एरर शो हो जाएगा। अब उस एरर को रिजॉल्व करके इस प्रकार से आपको फोटो है दोबारा अपलोड कर देना होगा। फोटो अपलोड हो जाने के बाद देख सकते हैं इस प्रकार से आपको फोटोग्राफ से यहाँ पर अपलोड होकर आ जाता है। अब उसी प्रकार से नीचे देखेंगे तो यहाँ पर सिग्नेचर भी अपलोड करने के लिए कहा जाता है। सिग्नेचर की भी यहाँ पर सेम साइज होनी चाहिए, यानी कि जो है मिनिमम तीस के बी और मैक्सिमम सत्तर के बी से कम होनी चाहिए, तभी यहाँ पर आपकी सिग्नेचर है अपलोड हो पाएगी। अब सिग्नेचर अपलोड करने के लिए दोबारा ब्राउज के बटन पर क्लिक करेंगे, सिग्नेचर को सिलेक्ट करेंगे और इस प्रकार से आपका सिग्नेचर है यहाँ पर अपलोड होके आ जाएगा। फोटो सिग्नेचर अपलोड हो जाने के बाद नीचे आएंगे दोस्तों, यहाँ पर फोटो के बारे में और जो है पूरा डिटेल बताया गया है। तो फोटो अपलोड नहीं होता है तो ये सारे डिटेल आप देख के आप अपना फोटो को रिसाइज कर लेंगे। फोटो यहाँ पर अपलोड हो जाने के बाद नीचे सिंपली आपको नेक्स्ट का बटन है, यहाँ पर हमें क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे हमारे सामने यहाँ पर लास्ट स्टेप है आ जाता है। अब हमें यहाँ पर जो पोस्ट का प्रेफरेंस है उसे सिलेक्ट करना पड़ेगा। अब नीचे आएंगे तो जो भी आप जोन सेलेक्ट किए हुए हैं उस जोन का नाम आ जाएगा। जो भी आप जोन सेलेक्ट किए हुए हैं उस जोन में कौन कौन से पोस्ट हैं उस पोस्ट के बारे में यहाँ पर पूरा डिटेल आ जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर देखेंगे तो इस प्रकार से आपके सामने जो है दो भी आ सकता है, तीन भी आ सकता है। मैंने जो जोन सेलेक्ट किया हुआ है और मेरे पास जो क्वालिफिकेशन है उस अनुसार यहाँ पर देख सकते हैं पांच पोस्ट के लिए मैं यहाँ पर अप्लाई कर सकता हूँ। दोस्तों जिस पोस्ट को आपको पहले प्रेफरेंस पर रखना है उस पोस्ट के आगे यहाँ पर प्लस का निशान है, यहाँ पर क्लिक कीजिए। उसी प्रकार से बारी बारी आप सभी पोस्ट को यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो आपने जो भी पोस्ट सिलेक्ट किया होगा उस प्रकार से यहाँ पर पूरा प्रेफरेंस है आ जाता है।
इसके बाद दोस्तों नीचे आएंगे, इस जो बॉक्स पर चेक मार्क करना है। यहाँ पर जो भी डिक्लेरेशन है सभी यहाँ पर जो चेक मार्क कर लेंगे। और जो भी यहाँ पर प्लेस है, यहाँ पर आप अपना कहाँ से फॉर्म भरें उस प्लेस का नाम यहाँ पर आपको लिखना होगा। और नीचे देखेंगे तो प्रीव्यू एप्लीकेशन लिखा हुआ आता है, यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप वहाँ पर क्लिक करेंगे आपका फॉर्म का प्रीव्यू है आ जाएगा। यहाँ पर जो भी आप डिटेल डाले हैं सारे डिटेल एक बार अच्छे से चेक कर लेंगे, क्योंकि इसमें कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए। अब दोस्तों नीचे आएंगे, यहाँ पर देखेंगे तो I have checked लिखा हुआ आता है, यहाँ पर इस बॉक्स पर चेक मार्क करेंगे और यहाँ पर सबमिट के बटन पर क्लिक कर देंगे। जैसे दोस्तों आप सबमिट के बटन पर क्लिक करते हैं, आपके सामने इस प्रकार से दोबारा सबमिट करने के लिए कहा जाता है। दोबारा सबमिट के बटन पर क्लिक करेंगे और इस प्रकार से देख सकते हैं आपका फॉर्म का यहाँ पर जो है पेमेंट करने का ऑप्शन आ गया है। अब दोस्तों जो भी आपकी कैटेगरी होगी उस प्रकार से यहाँ पर पेमेंट का अमाउंट आपको देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों नीचे आएंगे, यहाँ पर देख सकते हैं दो पेमेंट गेटवे दिया गया है। आप दोनों पेमेंट गेटवे में से किसी भी एक गेटवे पर सिलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद इस प्रकार से देख सकते हैं पेमेंट करने का ऑप्शन आ जाता है। Debit card, credit card, net banking, UPI, आप जिस माध्यम से पेमेंट करना चाहते हैं यहाँ से पेमेंट कर दीजिए। अगर आपको यूपीआई मेथड से पेमेंट करना होगा तो यहाँ पर आपको यूपीआई पर क्लिक करना है। गूगल पे, फ़ोन पे से आप पेमेंट कर लीजिए। पेमेंट कंप्लीट हो जाने के बाद दोस्तों देखेंगे तो आपका जो फॉर्म है दोबारा यहाँ पर जो है रीडायरेक्ट कर दिया जाएगा और इस प्रकार से आपका फॉर्म का प्रीव्यू है आ जाएगा। तो आपको प्रिंट के बटन पर क्लिक करके इस एप्लीकेशन फॉर्म को अपने मोबाइल पर सेव कर लेना है। सो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं इस प्रकार से आप अपने मोबाइल की मदद से ही RRB NTPC का ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। सो यह वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। ऐसी ही और वीडियो पाने के लिए आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।